नमस्कार बच्छों बच्छों आज हम बात करेंगे सुक्रोज की सरच्णा की बारे में और हमने इन से पहले वाले जो लेक्चर पढ़े हैं जैसों में अपनों उन्यक्री की सब्सक्राइब करेंगे फ्रक्टोज की सरचना की बात करी थी अगर आपने ग्लुकोज और फ्रक्टोज की सरचना अच्छे से पढ़ रखी हैं तो आज ये शुक्रोज की सरचना को समझने में ज्यादा प्रोब्लम नहीं आगी तो जो ग्लुकोज और फ्रक्टोज हैं वो मोनोसेकराइड से हैं ग्ल शक्रोष को शरक्रा ओता है के सकते हैं लेकिन शुक्रोषग लुक ओतो निये दोनों अलग अलग चीज़ें होती हैं शरक्रा के अंदर ग्लुकोषब भी आ सकता है उसके ब्हुता है जो भी तो होते हैं उनको अपना है खकरार्ण associate वर्ड ग्लुकोज के लिए भी उसकिया जा सकता है फ्रक्टोज के लिए भी उसकिया जा सकता है कि ग्लुकोज एक शरक्रा है फ्रक्टोज एक शरक्रा है इसी प्रकार शुक्रोज भी क्या है एक शरक्रा नहीं समझना ठीके शुक्रोज भी क्या है एक शरक्रा है अब जो शुक्रोस का यदि जल अपगरण करवाये जाए शुक्रोस का जल अपगरण करवाने पर टनौ अमले की उपसिती में तो आपको मिलेगा ग्लुकोज और फ्रक्टोज शुक्रोस का जल अपगरण करवाने पर आपको मिलेगा ग्लुकोज और फ्रक्टोज तो शुक्रोस का जो करभा दो हृट्रोलिकोस करवा दो आपको मिलेगा ग्लुकोस और प्रक्टोस C6-H12-O6 C6-H12-O6 1 मिला आपको ग्लुकोस कर एक मिलेगा फ्रक्टोस है two odd दोनों अलग अलग चीजे हैं दोनों का अनुशुत्र समान हैं दोनों की सनश्न अलग अलग है जो हम पहले जान चुके हैं अब जो है ग्लुकोज और फ्रक्टोज अलग-अलग टाइप के होते हैं ग्लुकोज की मैंने अलफा ग्लुकोज का बताया था बीटा ग्लुकोज का बताया था ऐसे अलफा डी फ्रक्टोज बताया था ठीक है ग्लुकोज की अलग-अलग फ्रक्टोस की होती है बीटा एकाई कोण सी एकाई होती है बीटा एकाई यूज में आती है इसमें ओके गुलुकोज और फ्रक्टोस से जब आप शुक्रोज बनाओगे तो कोण सी एकाई काम में आएगी अलफा एकाई गुलुकोस की और बीटा एकाई किसकी फ्रक्टोस की द्यान से देखना, अब हम glucose और fructose की structure बनाते हैं, देखो, simple structure है, पहला carbon, दूसरा carbon, तीसरा carbon, चोथा carbon, पाचवा carbon और चटवा carbon, पहले carbon, CHO group है, फिर क्या लिख रहे हैं, ह, OH, OH, H, OH, CH2, OH, इसका configuration अपन RS, RR लिखते हैं, glucose का configuration, RS, RR configuration होता है, फ्रक्टोस की structure बनाते हैं, पहला carbon, दूसरा carbon, तीसरा carbon, चोथा carbon, पाचवा carbon और चटवा carbon, ओके, CH2OH, CH2OH, इसमें मैं oxygen को इधर जोड़ दो, देता हूँ, फिर ये OH, और ये H, H, OH, H, और ये लिखा में ने OH, नंबरिंग कर लेते हैं, इन carbon की हैं, ये पहला carbon, ये दूसरा carbon, ये तीसरा carbon, ये चोथा carbon, ये पाचवा carbon, ये छटवा carbon, इसी प्रकार से यहाँ पर भी नंबरिंग 1, 2, 3, 4, 5, और ये 6, द्यान से दिखेगा, glucose में जो है, पहले carbon और 500 carbon, पहले carbon और 500, C1 और C5, किसके बीच में? C1 and C5 के बीच में क्या होगी? आकसाइड रिंग होगी, शुक्रोज में जो होगी, ये उसमें, फ्रक्टोज में जो होगी, C2 and C5, के बीच में क्या होगी? आक्साइड रिंग होगी, देखते हैं, C1 और C5 की बीच में, ध्यान से देखिएगा, ये कौन सा अलफा फॉर्म है, तो अलफा फॉर्म कैसे बनाया था, जब ग्लुकोज की स्ट्रक्चर हमने समझी थी तो, इस हाइडोजन को कहा लिखा था, यहाँ पर लिख दिया था, तो यह उक्सिजन, यह उक्सिजन यहां लिख दिया, ठीक है, तो इस उक्सिजन ने, इस कारबन की बीच में, और यहाँ पर इस कारबन के बीच में क्या है, बॉंडिंग बनी, मेरी बात को समझना, अब यहाँ पर, C2 और C5 की बीच में अक्साइड इन्ग बन रही है, तो अगर यह OH इस साइड में होता, तो फ्रक्टोस का कौन सा फाउम होता, अलफा फाउम होता, OH इस साइड में है, इसलिए यह कौन सा बीटा फाउम है, ग्लुकोस का यह कौन सा फाउम है, अलफा फाउम है, मेरी बात को आप समझ गये होगी अच्छी तरह से, तो यह alpha D glucose है, D doublo headow, इसलिए कहते हैं, अ किरेल carbon है, यह antホ, अगर यह anthe sow, इसलिए में असा ऐहां और भीटा यहां दिद्रूबाँ सब्सक्राइब. पर यह तक आपको समझ में आगया होगा? अब हम आगे बात करें कि αल्फा ग्लूकोज और बीटा अल्फा डी ग्लूकोज और बीटा डी फ्रक्टोज से अपन जो structure एक इस तरीके से भी बना सकते हैं इस तरीके से structure बनाएंगे तो देखो ग्लूकोज का ये पहला कार्बन ये दूसरा कार्बन ये तीसरा कार्बन ये चोथा कार्बन और ये पांचवा कार्बन पहला दूसरा तीसरा चोथा पांचवा और ये छटवा कार्बन ये लिया छटवा कार्बन इसको अपन छटवा कार्बन करेंगे तो यहाँ पर देखी आप 1, 2, 3, 4, 5 और 6 देखो पहले और पांचवा की बी को कि अब अगर आपको यह सलगजना समझ में अगए नहीं तो अब देखिए यह यह का यह और यह ओएच जियान से देखिएगा फिर यह लिखा हुuer उर यह लिखा हुuer and फिर यह OH और फिर यह लिखना हूँ H फिर यह H और यह OH ओथे नमबर पर यह H और यह लिखा मैंने OH फिर यह H जैसे उपर चले तो इस साइड वाला कहा आ जाएगा निचे आ जाएगा तो यह हो गया glucose का कौन सा alpha-d glucose अब फ्रक्टोस की सनष्णा बनाते हैं जहां से देखिएगा पहला दूसरा तीसरा चोथा पांच्वा छटवा कार्बन फ्रक्टोस की सनष्णा बना रहों में देखिए यह ऐसे बनाते हैं इस की स्ट्रक्चर को CH2 OH ये दूसरा कार्बन पहला कार्बन दूसरा कार्बन ये तीसरा कार्बन ये चोथा कार्बन और ये पांचवा कार्बन दूसरे और पांचवे की बीच में क्या अक्सिजन है तो तीन चार पांच दूसरे और पांचवे की बीच में ये अपनोंने अक्सिजन को शो कर दिया ओके दूसरे और पांचवे की बीच में अपनोंने अक्सिजन बता दिया अब देखो अगर हम ऐसे चल रहे हैं कैसे एंटी क्लोकवाइज चल रहे हैं तो क्या होगा कि यह वाला गुरूप इस साइट के गुरूप जो कहां पर लिखेंगे अपर नीचे लिखेंगे ओएज और सी ओएज यह ओएज यह वाली साइट कहां लिखना आपको नीचे लिखना फिर क्या लिख रहा है एज ओएज तो यह और यह लिखा में ओएज यह साइड उपर लिखेंगे यह साइड नीचे लिखेंगे इसमें यह साइड उपर लिखी थी यह साइड नीचे ल carbon H और यह CH2OH ठीक है यह वाली साइड अपन जो है किदा लिख रहे है यह यह जो है पांचों नंबर का carbon इसको जैसे टर्म लिया अपनोंने इसको इस तरीके से लिख दिया CH2OH और यह एच ऐसे लिख रहा है तो यहां पर यह वाली साइड अपने कहा लिखी थी उपर लिखी थी जैसे यहां टर्न लिया कि यहां पर अपनोंने इस तरीके से अपन लिख लेंगे यह पांचवा और यह छटवा कारबन बहुत साइड चीजें धियान टर्खनी पढ़ दी इसमें अपने को हैं ठीके यह वाले जो ौस नहीं इनको कहते है वर्थ प्रक्षेप सुत्र हेवर्थ प्रक्षेप सुत्र और यह फीशर प्रक्षेप सुत्र कौन से हैं फीशर प्रक्षेप सुत्र दोनों अलग लग शुक्रोस का अगर हेवर्थ प्रक्षेप इसका ग्लुकोस का हेवर्थ प्रक्षेप सुत्र यह है फ्रक्टोस का हेवर्थ प्र यह जो कि इस यह च является रहे इस कारभर इसे इस सिर सब्सक्रीजन बचा तो देखो यहां पे ध्यान से ये बचा भीया oxygen ओके हमज में आया इसी प्रकार इसी structure में क्या करेंगे अपन एक का क्या करें अपन OH और एक का क्या करें H निकाल दे और एक oxygen ही बचा तो एक oxygen को इन दोनों के बीच में ऐसे बता दो ठीके बुक्स में आपको ऐसे मिले तो भी दिक्कत नहीं यह की बात है यह लिखो या डारेक्ट लिखो कोई फरक नहीं पड़ रहा तो यह है और इस बॉंड को हम कहेंगे glycosidic bond glycosidic bond glycosidic bond क्या बन गया यह सुक्रोज की सरचना है यह किसकी सरचना सुक्रोज की सरचना अब glucose फरक्टोज नहीं रहा किसकी सरचना हो गई है शुक्रोज की सरचना यह भी किसकी सरचना हो गई है यह इस्टो निकल लेक बाद यह किसकी सरचना बन गई सुक्रोज की सरचना सुक्रोज की सरचना शुक्रोज क्या है भाया एक डाई सेकरेट है दो मोनो सेकरेट से कहियों से मिलकर बनता है कौन कौन सी मोनो सेकरेट सिकाय यह इसमें एक गलकोज और एक फरक्टोज एक परक्टोज है कि इसे को पन आलफा D अल्फा डी प्लस ग्लुकोस को तो भी दिक्कत नहीं है क्योंकि यही फ्रों में और बीटा डी माइनस अल्फा डी प्लस ग्लुकोस और बीटा डी माइनस फ्रक्टोस को हो तो भी कोई दिक्कत नहीं है तो शुक्रोस की सलशना हेवर्थ प्रक्षप सुत्र में ये है और फीशर प्रक्षप सुत्र में ये है कैसे बना ही अपनोंने imagination की पहले glucose की structure imagination करी फिर फ्रक्टोस की structure imagination करी glucose और फ्रक्टोस की अपनोंने पहले फीशर प्रक्षप सुत्र देखे फिर इनके हेवर्थ प्रक्षप सुत्र देखे फिर आपनोंने देखा कि कहां से बाटर माली को निकल रहा है वहाँ उस जेगे को देखा और इन दोनों की बीच में क्या बन गया बॉंड बन गया, कौन सा बॉंड है, ग्लुकोज और फ्रक्टोस की बीच में ग्लाइकोसाइडिक बॉंड कहेंगे तो मैंने आपको ये शुक्रोस की जो इस्ट्रक्टर बताएं पूरी बारिकी से बताएं और मेरे इसाब से अब आपको सारी जानकारी हो गई होगी शुक्रोस डाइसे के रैट से की कि कैसे इसकी इस्ट्रक्टर बनेगी ज्यान से समझेगा कॉपियों में बनाते हो भी लिखियेगा आपको 100% सारी चीज़े समझ में आ जाएगी ओके ठीके साथी हो मिलेंगे फिर नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाई